हेलो फ्रेंड, आज मैं आपके लिए saree draping लेके आई हूँ, वो भी सिल्क की साड़ी पे आपको ड्रैपिंग सिखाऊंगी, क्योंकि सिल्क की साड़ी का कपड़ा थोड़ा मोटा होता है और उसमें सेफ्टी पिन नहीं जाता है। तो इस तरीके से आपको प्लीट्स इतनी नीट एंड क्लीन आप प्लीट्स बना सकते हो, कैसे बना सकते हो वो सारी फुल डिटेल आपको इस वीडियो में मिलेगी। तो चलो हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
मैंने अपना पेटीकोट और ब्लाउज़ जो है वेयर कर लिया है और आप शेप बियर जो हो तो आप रेडीमेड भी ले सकते हो, लेकिन ये मैंने इसको घर में बनाया था, तो ये मैंने अपने हाथ से बनाया था पेटीकोट, वो मैंने डाला है। और यहाँ पे आपको मैं दिखा रही हूँ साड़ी का लुक कितना सुंदर है और मेरे हिसाब से इस तरीके की साड़ी आप सभी लोगों के पास होगी, क्योंकि इस तरीके की साड़ी बहुत ट्रेंड में रही है। तो ज़्यादातर लोगों के पास इस तरीके की साड़ी होगी जिसमें सिल्क का चिकना चिकना सा कपड़ा होता है। ये बहुत ही सुंदर साड़ी लगती है, मतलब रोशनी में, लाइट में इतनी ज़्यादा हाईलाइट होती है, बहुत ही प्यारा इसका मतलब फैब्रिक है। तो यहाँ पे ये ना बिल्कुल भी ट्रांसपेरेंट नहीं होती है, तो इसके लिए हम साइड में अपना नारा बांध लेंगे और जब नेट की साड़ी पहनते हैं तो हम बीच में बांधते हैं ताकि वो साइड से ना दिखे। तो यहाँ पे मैं आपको बता रही हूँ साइड में नारा बांध दिया है मैंने और ये बिल्कुल भी ट्रांसपेरेंट नहीं है, इसमें एक आर पार नहीं दिखता है। तो इसमें आप कोई भी कलर का पेटीकोट भी चला सकते हैं। मैं इसको नॉन पल्लू साइड से इसको ड्रैप कर रही हूँ। तो यहाँ पे आपको नाभि से चार इंच आगे करके इसकी टकिंग करना है। इससे आपकी प्लीट्स जो हैं वो बहुत ही सुंदर निकल के आती हैं और बिल्कुल भी फैब्रिक अलग से शो नहीं होता है। तो आपको जो ये पहला हम जो चक्कर लगाते हैं साड़ी का, ये बिल्कुल नीटली लगाना चाहिए और थोड़ा सा टाइटली आपको लगाना चाहिए। आपको ला के यहाँ पे टाइटली ऐसे टकिंग करना चाहिए। उसके बाद में राउंड की जो फिटिंग है यानी राउंड की जो टकिंग है वो बहुत ही अच्छे से आपको कर लेनी चाहिए चारों तरफ से। इसी टकिंग से आपकी पूरी साड़ी बहुत ही नीट और क्लीन दिखाई देती है, आपका बेली फैट भी ज़्यादा शो नहीं होगा। तो इस तरीके से जब आप नीटली और टाइटली थोड़ी साड़ी आप मतलब बांधते हो तो आपकी साड़ी की फिटिंग बहुत अच्छी आती है। अब नंबर टू, टू है कि हम सबसे पहले अपना पल्लू बनाएंगे। तो यहाँ पे थोड़ा सा मैंने ऐसे रफली उसको फोल्ड करके और हल्का सा झटक दिया है और पीछे से लाते हुए अपने शोल्डर पे रखेंगे और शोल्डर पे रखने के बाद में मेज़र करना है आपको अपना पल्लू। अगर आपकी हाइट कम है तो आप घुटने से नीचे पल्लू रखो, अगर आप थोड़े मेरी जैसे हेल्थ में हो तब भी आपको घुटने से नीचे पल्लू रखना चाहिए। इससे आपको आपकी हाइट बहुत अच्छी शो होगी। अभी मेरा पल्लू थोड़ा मुझे छोटा लग रहा है तो मैं थोड़ा और बढ़ाऊंगी, इसलिए कि मेरी हाइट छोटी नहीं लगनी चाहिए और मैं अपनी हाइट के अकॉर्डिंग ही साड़ी में दिखूं।
तो मैं यहाँ पे अपनी यहाँ पे टकिंग कर दी है। अब यहाँ पे ऐसे ही छोड़ देना है। अब हम सबसे पहले यहाँ पे अपना पल्लू बनाएंगे। तो पल्लू बनाने के लिए इसका बॉर्डर थोड़ा हैवी है, इसका फैब्रिक भी हैवी है, तो हम इसको क्या करेंगे, जो पहले जो ऊपर की साइड में प्लीट्स आती है ना, तो यहाँ से हम अपना पल्लू बनाना शुरू करेंगे और थोड़ी पतली पतली प्लीट्स लेंगे, क्योंकि अब अभी हम इसको जब टकिंग करेंगे ना, इसको जब हम फिक्स करेंगे तो ये थोड़ी अपने आप ही चौड़ी हो जाती है। और ये फैब्रिक देखिएगा इस तरीके से हो गया है। और अब मैं यहाँ पे एक सेफ्टी पिन डाल दूंगी, जिससे ये यहाँ से बिल्कुल भी हिले ना और कोई भी प्लेट इधर उधर फिसले ना, क्योंकि ये थोड़ा फिसला फिसलना वाला कपड़ा है, चिकना कपड़ा है। तो हमें इस तरीके की जब साड़ी बांधो ना, तो आप इस तरीके के टिप्स अपना के अपनी साड़ी को नीटली आप टकिंग कर सकते हो। तो यहाँ पे अब एक एक प्लीट्स को अपने हिसाब से ले लो और मतलब कोई भी प्लीट इसमें छूटनी नहीं चाहिए। तो यहाँ पे मैंने सारी प्लीट्स को एक साथ कर दिया। अब थोड़ा-थोड़ा करके अपने शोल्डर पे रखती जाऊंगी और शोल्डर पे रखते रखते इस पूरे पल्लू को नीचे तक ऐसी प्लीट्स बना दूंगी। और पता है इसमें सबसे मेन चीज़ है कि ये कपड़ा बहुत ज़्यादा मोटा है, इसमें पिन नहीं जा रही है और थोड़ा चिकना भी है, तो इसके लिए आपको स्ट्रॉन्ग पिन होने चाहिए, क्योंकि आपके थोड़े से ऐसे लोकल मार्केट से जब आप ले लोगे ना तो ये वाले पिन मुड़ जाते हैं और लगते नहीं हैं। तो यहाँ पे मेरा पल्लू बिल्कुल एकदम फिक्स मैंने कर दिया है। और अब मैं यहाँ पे अपनी नाप ले रही हूँ कि मेरा देखिएगा एक प्लेट मेरी बाहर आ गई, यानी इतना फिसलना इसका कपड़ा है कि प्लेट एकदम से बाहर आ गई। लेकिन मैं इसको फिर से मैनेज करके और इसमें अपनी नाप लेके यहाँ पे एक सेफ्टी पिन मैं पहले ही लगा दूंगी, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है जब आप अगर बिगनर हो और अपनी इस तरीके की साड़ी अगर पहनते हो तो कभी-कभी आप जब साड़ी पे शोल्डर पे पिन लगाते हो ना, उसमें से एक आध प्लेट निकल जाती है और वो बाहर दिखती रहती है। तो उसके लिए क्या करना है कि आपको अपना पहले से ही मेज़र लेके, यानी शोल्डर का आप मेज़र करके और वहाँ पे एक सेफ्टी पिन अंदर से पहले ही लगा दो, जिससे आपको पता भी चल जाएगा कि आपने सारी प्लीट्स को सिक्योर कर दिया है और ये बाहर नहीं निकलेंगी। तो ये सबसे अच्छा आइडिया होता है जब आप पहली बार अगर साड़ी पहन रहे हो और आपको साड़ी नहीं पहननी आती, तो इस तरीके के टिप्स अपना के आप जब साड़ी पहनोगे तो आपकी साड़ी बहुत ही अच्छी नीट एंड क्लीन फिक्स हो जाएगी और लोग आपकी तारीफ भी करेंगे। तो यहाँ पे मैंने सेफ्टी पिन डाल के और इसको सिक्योर कर दो कर दूंगी और करने के बाद में इसको शोल्डर पे रख के जो इसकी पहली प्लीट है ना, उसमें मैं सिर्फ मतलब पिन लगा दूंगी। जो बॉर्डर है उस पर पिन लगा लो और ब्लाउज से अटैच कर दो, जिससे पता है आपकी ये साड़ी बिल्कुल फिक्स भी हो जाएगी शोल्डर पे और यहाँ पे बहुत ही अच्छे से आपकी प्लेट्स जो हैं वो निकल के भी आएंगी। मैं आप वीडियो में अच्छे से देख रहे हो और मैं इसी तरीके की वीडियो अपने चैनल पे लाती रहती हूँ।
अभी तक आपने वीडियो को अगर लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिएगा। मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा ताकि आपकी हेल्प होती रहे। और अच्छी लगती हो मेरी वीडियो तो अपनी फैमिली एंड फ्रेंड के साथ में आप शेयर भी कर सकते हो और इसमें आपका कोई भी कॉस्ट नहीं लगता है, एक भी पैसा आपका नहीं लगेगा, ये सब करना फ्री है। तो यहाँ पे मैंने अपनी साड़ी को सिक्योर कर दिया है, आपने वीडियो में देख लिया है। तो यहाँ पे अभी क्या करना है कि अब मैं आगे की प्लीट्स को हल्का सा आगे की तरफ झुक के और इसको अच्छी तरीके से सेट कर दे रही हूँ। यहाँ पे एक एक प्लेट आपको सेट करना है ताकि थोड़ी प्लीट्स जो हैं वो अच्छे से शो होती हैं तो बहुत ही सुंदर लगती हैं। और ये ऐसी ही टिकी रहे उसके लिए हमें एक सेफ्टी पिन डालना है। तो पहली प्लीट को उठाएंगे और नीचे से सेफ्टी पिन डाल देंगे जिससे ये प्लीट्स ऐसी ही बनी रहेंगी। आप शादी पार्टी में जाते हो, अगर आपको साड़ी बांधनी नहीं आती तो कभी-कभी आप ना पार्लर जाके हेल्प लेते हो, तो आप अपनी साड़ी को इस तरीके से अच्छे से टकिंग कर सकते हो। खुद से आपको पार्लर भी नहीं जाना पड़ेगा, बस हमारी वीडियो देख के और सीख के और साड़ी बांध लेनी है। तो अगर वीडियो अच्छी लग रही हो ना तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। कमेंट से मुझे बहुत मोटिवेट मिलता है काम करने का, मुझे बहुत ही खुशी भी होती है आप लोगों के कमेंट पढ़ के। और जिनके कमेंट आते हैं मैं उनको दिल से धन्यवाद करती हूँ कि आपके कमेंट इतने प्यारे होते हैं जिनको पढ़ के मुझे और काम करने की प्रेरणा मिलती है। तो यहाँ पे ये मैंने टकिंग कर दी है साड़ी और अब पीछे से पूरा फिक्स करते हुए लाना है अपना और यहाँ पे एक सेफ्टी पिन डाल देनी है। यहाँ पे देखिएगा एक सेफ्टी पिन डालने से क्या होगा, जो हमारी कमर की फिटिंग है वो एकदम नीटली यहाँ पे फिक्स हो जाएगी। और उसके दो अंगुल के बाद में यहाँ से एक फैब्रिक उठाएंगे और यहाँ पे ऐसे टकिंग कर देंगे तो यहाँ से प्लीट्स जितनी भी आ, बननी है ना वो बन जाएंगी। साइड प्लीट्स बहुत ही अच्छे से निकल के आ जाती हैं, आपको बिल्कुल मेहनत नहीं करनी पड़ती है। तो अब जो फैब्रिक बचा है उसकी बनाएंगे प्लीट्स। तो यहाँ पे जो प्रिंस कट होता है ना, यहाँ पे आपको लेके जाना है फिंगर को इस तरीके से और यहाँ से आपको प्लीट्स बनाना है। आपकी प्लीट्स कभी भी पीछे नहीं भागेगी साड़ी, कभी भी आपकी ऊंची नीची नहीं होगी और ना ही आपको प्लीट्स खोल के प्लीट्स बढ़ाने की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पे आपको दो फिंगर से मैं आपको बता रही हूँ कि इस तरीके से आप प्लीट्स बना सकते हो और ईजिली ये पकड़ में भी आ जाती हैं और बहुत अच्छे से बन जाती हैं। अगर आप किसी और की भी बना रहे हो ना तो भी आप इसी तरीके से बना दीजिएगा, बहुत सुंदर साड़ी लगती है। तो यहाँ पे मैंने प्लीट्स सारी बना दी और ये जो फैब्रिक बचा है ना इसको ऐसे ही ऊपर टकिंग कर सकते हो, नहीं तो यहाँ पे ऐसे ही छोड़ दो। और छोड़ने के बाद में जो आपको थोड़ा सा झटक दो ताकि ये प्लीट्स नीचे तक जो है वो एक सी आ जाए। तो यहाँ पे जो प्लीट्स है ना इनको मैं वन बाई वन एक जैसा करूँगी पहले, और पीछे की प्लेट्स को हल्का सा आधा इंच ऊपर और आगे की प्लेट्स को आधा इंच नीचे करके यहाँ पे टकिंग करूँगी। और यहाँ पे ये पहली प्लेट्स मैंने छोड़ दी है, इससे क्या होता है कि जो साड़ी की प्लीट्स होती हैं जो ऊपर नीचे हो जाती है ना, कभी-कभी हमारा आ, मतलब बेली फैट ज़्यादा होता है तो आगे की प्लीट्स कभी-कभी ऊंची हो जाती है, तो उसके लिए ये आपके लिए हैक है कि आप पहली प्लीट्स को हल्का छोड़ दो और उसके बाद में सारी प्लीट्स को मैनेज करो और उसके बाद में आपको इसको टकिंग कर देना है। तो यहाँ पे मैंने मैनेज कर दी है। अब इसको साथ में हल्का सा लेते हुए मैनेज कर दूंगी और आप देख सकते हो कि मेरी जो प्लीट्स हैं वो फ्लोर से टच हो रही हैं। इसका मतलब साड़ी एकदम परफेक्ट बंध रही है। अगर आप स्लीपर भी डालना चाहोगे ना तो आप बड़े आराम से डाल सकते हो, आपकी साड़ी नीची कभी मतलब सॉरी ऊंची नहीं होगी, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है ना कि हम बिना स्लीपर के भी साड़ी डालते हैं तो ऊंची हो जाती है जब हम स्लीपर डालते हैं। तो ऐसा करने से कभी भी ऊंची नहीं होती है और मैं हमेशा ऐसे ही बांधती हूँ, कभी भी स्लीपर पहन के बांधती हूँ, कभी नहीं भी बांधती हूँ, क्योंकि जब मुझे कहीं जाना होता है ना तो मुझे याद ही नहीं रहता कि मुझे स्लीपर डाल के ही साड़ी बांधनी है, तो मैं विदाउट स्लीपर ही बांध देती हूँ, लेकिन मेरी साड़ी कभी भी ऊंची नहीं होती है। और यहाँ पे आपको अंगूठा लगा के रखना है, इधर उधर नहीं करना है। और उसके बाद में ये वाली जो प्लेट्स है ना, इनको हाईलाइट करने के लिए आपको नीचे से थोड़ी थोड़ी प्लेट्स ऊपर लानी है, जिससे ये हाईलाइट हो जाए। और आप देख सकते हो साइड फिटिंग कितनी प्यारी आ रही है। तो यहाँ पे ये एक एक करके प्लेट जो अंदर घुसी हुई होती है ना, इनको थोड़ा-थोड़ा करके ऐसे निकालो, निकाल के इनको थोड़ा हाईलाइट करो, जिससे ये बहुत ही सुंदर सी दिखाई दे। अब ये वाला फैब्रिक इतना मोटा था कि मैं पता है दो तीन मैंने इसको पिन को चेंज करके भी लगाया, पर ये नहीं लगी। तो कोई बात नहीं, अगर आपसे भी नहीं लगती तो आप इस तरीके के ये जो छोटे-छोटे ब्रोज आते हैं ना आ, मार्केट में, आप ये ले लीजिए अगर आपको सादा पिन अंदर से नहीं डल रही है तो। अब मैं इसका जो बॉर्डर है ना साथ में जो मैंने लिया था वो उसको टकिंग करके एक बार फिर से मैनेज करूंगी। और अब ये ऊपर से छोटा सा ये जो सेफ्टी पिन है ना, जो पेटीकोट के साथ में इसको मैं लगा दूंगी। इससे एक बहुत अच्छी बात है कि आपकी प्लीट्स की फिटिंग बहुत अच्छी आ जाएगी, प्लीट्स का शो बहुत अच्छा दिखेगा। देख सकते हो आप प्लीट्स कितनी सुंदर दिख रही हैं। और यहाँ पे सेफ्टी पिन भी लग गया है, तो इस तरीके से भी लगाने से आपकी प्लीट्स बहुत ज़्यादा सुंदर लगेंगी। अब आपको मैं यहाँ पे फाइनल करना है इन प्लीट्स को, यानी एक बार इन सारी प्लीट्स को नीचे तक सारी देख लेना है कि कोई भी एक दूसरे में आ, लिपटी हुई तो नहीं है। तो यहाँ पे ये सारी एक एक करके मैं प्लीट्स बना के और इनको हल्का सा नीचे से मोड़ दूंगी, जिससे जो ये बॉर्डर है ना वो एक जगह पे फिक्स हो जाएगा और हमारी जो प्लीट्स हैं वो अच्छे से निकल के आ जाएंगी। अभी इसी तरीके से देखो आपको मोड़ना है, मैं आपको दिखा रही हूँ पूरा वीडियो, तो आप पूरा वीडियो ध्यान से देखो, स्किप करके बिल्कुल मत देखो वरना आपको समझ में नहीं आएगा। तो यहाँ पे देखिएगा मैंने फटाफट से ऐसे मोड़ के कर दी। और आपको दूसरा आइडिया और बताती हूँ कि आपको इस तरीके से सारी प्लीट्स लेना है और पैरों के नीचे हल्का सा दबा देना और स्ट्रेट खड़े हो जाना है। तो ऐसे ही इस तरीके से भी पूरी प्लेट्स नीचे तक ठीक हो जाती है। आप देख सकते हो सारी प्लेट्स बन गई और ये है मेरा फाइनल लुक। कैसी लगी है मेरी वीडियो, लाइक शेयर सब्सक्राइब मेरे चैनल को कीजिएगा, कमेंट जरूर करके जाइएगा ताकि मुझे भी पता चले मेरी वीडियो आपको कैसी लगती है। Bye bye, take care.